आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो बच्चों, हमें प्रश्न में दिया गया है कि यदि LCM एक दो तीन चार अब से लेकर बीस तक का बराबर में है x और LCM एक दो तीन चार से लेकर सत्ताईस तक का बराबर है k गुना x, तो k का मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए हमें क्या दिया गया है, हमें दिया गया है कि जो LCM है किसका, एक दो तीन चार से लेकर कहाँ तक का, बीस का, वो बराबर में किसके, x के। और जो LCM है एक दो तीन चार से लेकर कहाँ तक का, सत्ताईस का, वो बराबर है k गुना x के। तब हमें क्या करना है, k का मान ज्ञात करना है। तो देखिए एक जो होता है वो बराबर में होता है एक के, और जो दो होता है वो बराबर में होता है दो गुना एक के, जो तीन होता है वो बराबर में होता है तीन गुना एक के, और जो चार होता है वो बराबर में होता है दो गुना दो के, पाँच जो होता है वो बराबर में होता है पाँच गुना एक के, और जो छः होता है वो बराबर में होता है दो गुना तीन के, और जो सात होता है वो बराबर में होता है सात गुना एक के, और जो आठ होता है वो बराबर में होता है दो गुना दो गुना दो, और जो नौ होता है वो बराबर में होता है तीन गुना तीन, और जो दस होता है वो बराबर में होता है दो गुना पाँच, और जो ग्यारह होता है वो बराबर में होता है ग्यारह गुना एक, और जो बारह होता है वो बराबर होता है दो गुना दो गुना तीन, और जो तेरह होता है वो बराबर होता है तेरह गुना एक के, और जो चौदह होता है वो बराबर में होता है दो गुना सात के, और जो पंद्रह होता है वो बराबर में होता है तीन गुना पाँच के, और जो सोलह होता है वो बराबर होता है दो गुना दो गुना दो गुना दो के, और जो सत्रह होता है वो बराबर में होता है सत्रह गुना एक के, और जो अट्ठारह होता है वो बराबर में होता है दो गुना तीन गुना तीन के, और जो उन्नीस होता है वो बराबर में होता है उन्नीस गुना एक के, और जो बीस होता है वो बराबर होता है दो गुना दो गुना पाँच के। तो अब देखिए यहाँ से क्या आएगा हमारे पास, हमें निकालना है LCM। तो देखिए LCM एक से लेकर कहाँ तक का, बीस तक का, जो कि बराबर हो जाएगा। देखिए एक गुना, देखिए नीचे से देखते हैं, तो देखिए यहाँ पे हमारे पास दो की अधिकतम घात कितनी है, दो, यहाँ पे कितनी है दो की घात एक, यहाँ पे कितनी है हमारे पास दो की घात चार, यहाँ पे कितनी है दो की घात एक, यहाँ पे कितनी है दो की घात दो, यहाँ पे कितनी है दो की घात एक, यहाँ पे कितनी है दो की घात तीन, फिर यहाँ पे कितनी है हमारे पास दो की घात दो, और यहाँ पे कितनी है हमारे पास दो की घात एक। तो देखिए सबसे अधिकतम घात जो दो की है वो कितनी है हमारे पास चार। उसके बाद देखिए तीन की, तो यहाँ पे तीन की अधिकतम घात कितनी है एक, यहाँ पे भी कितनी है तीन की अधिकतम घात एक, फिर यहाँ पे कितनी है हमारे पास? तीन की घात दो। यहाँ पे कितनी है हमारे पास? तीन की घात एक। फिर यहाँ पे कितनी है हमारे पास? तीन की घात एक। और यहाँ पे कितनी है हमारे पास? तीन की घात दो। तो तीन की अधिकतम घात कितनी है हमारे पास? दो। उसके बाद देखिए हमें क्या निकालना है? पांच। तो ये कितना आ गया हमारे पास? पांच। यहाँ पे क्या है? पांच की घात एक। यहाँ पे कितनी है हमारे पास? सात की घात एक। यहाँ पे भी कितनी है? पांच की घात एक। यहाँ पे भी कितनी है? पांच की घात एक। और यहाँ पे भी कितनी है? पांच की घात एक। इसी प्रकार सात की भी जो अधिकतम घात है वो कितनी है हमारे पास? एक। अब देखिए यहाँ से क्या आ जाएगा हमारे पास? ग्यारह की घात एक। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? गुना हो जाएगा ग्यारह से। फिर क्या आएगा हमारे पास? यहाँ पे तेरह की घात एक। तो ये किससे गुना हो जाएगा आगे? तेरह से। फिर कितना आएगा हमारे पास? सत्रह की घात एक। तो यहाँ पे किससे गुना हो जाएगा हमारे पास? सत्रह से। फिर क्या आएगा हमारे पास? उन्नीस की घात एक। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? उन्नीस से गुना हो जाएगा। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारे पास? उन्नीस। तो ये तो आ गया हमारे पास LCM, कहाँ तक का? एक से लेकर बीस तक का। अब देखिए जो इक्कीस होगा वो बराबर में कितना हो जाएगा? तीन गुना सात बराबर में कितना हो जाएगा? तीन की घात एक गुना में कितना हो जाएगा? सात की घात एक। जो बाईस होगा वो बराबर में कितना हो जाएगा? दो गुना ग्यारह, तो कितना हो जाएगा? दो की घात एक गुना में कितना हो जाएगा? ग्यारह की घात एक। और जो तेईस होगा वो बराबर में कितना होगा? तेईस गुना एक, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? तेईस की घात एक। और जो चौबीस होगा वो बराबर में कितना होगा हमारे पास? दो गुना दो गुना दो गुना तीन, तो ये कितना हो जाएगा? दो की घात तीन गुना में कितना हो जाएगा? तीन की घात एक। फिर कितना आएगा? पच्चीस, बराबर में कितना हो जाएगा? पांच गुना पांच, तो ये कितना हो जाएगा? पांच की घात दो। फिर कितना आएगा हमारे पास? छब्बीस, बराबर में कितना हो जाएगा? तेरह गुना दो बराबर में कितना हो जाएगा? तेरह की घात एक गुना में कितना हो जाएगा? दो की घात एक। फिर कितना आएगा? सत्ताईस, बराबर में कितना हो जाएगा? तीन गुना तीन गुना तीन, तो तीन की घात कितना आ जाएगा? तीन। अब देखिए हमें क्या निकालना है? हमें निकालना है LCM, कहाँ से? एक दो से लेकर कहाँ तक का? सत्ताईस तक का। तो देखिए ये बराबर में हो जाएगा किसके? एक गुना दो की घात कितनी? चार, गुना में कितना हो जाएगा? क्योंकि देखिए इसमें भी दो की घात अधिकतम चार ही हो जाएगी। फिर कितना होगा? तीन की घात दो। अब यहाँ पे देखिए तीन की घात अधिकतम कितनी हो रही है? तीन, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? तीन की घात तीन। उसके बाद देखिए यहाँ पे पांच की अधिकतम घात कितनी हो रही है? दो, तो यहाँ से कितना हो जाएगा? पांच की घात दो। यहाँ पे कितनी? पांच की घात एक थी। उसके बाद यहाँ पे कितना हो जाएगा? गुना में सात, गुना में कितना होगा हमारे पास? ग्यारह, गुना में कितना हो जाएगा? तेरह, फिर गुना में कितना हो जाएगा? सत्रह, गुना में कितना हो जाएगा? उन्नीस, और गुना में कितना हो जाएगा हमारे पास? यहाँ पे क्या आया एक्स्ट्रा? एक तेईस आया है, ये इसका LCM हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए हमें क्या दिया गया है कि जो x है वो बराबर में किसके हो जाएगा? एक गुना किसके? दो की घात चार, गुना में कितना है हमारे पास? तीन की घात दो गुना में कितना हो जाएगा? पांच गुना में सात गुना में ग्यारह गुना में तेरह और गुना में सत्रह और गुना में उन्नीस। और हमारे पास के गुना एक्स जो आया वो बराबर में किसका है? एक गुना दो की घात चार गुना तीन की घात तीन गुना पांच की घात दो गुना सात गुना ग्यारह गुना तेरह गुना सत्रह गुना उन्नीस। तब देखिए हमारे पास जो के होगा वो बराबर में होगा तीन गुना में कितना? पांच गुना में कितना हो जाएगा? यहाँ पे कितना है हमारे पास? तेईस और है, तो कितना हो जाएगा? तेईस। तो यहाँ से कितना आ जाएगा? के बराबर में हो जाएगा पंद्रह गुना में कितना हो जाएगा? तेईस। तो पंद्रह दिया कितना होता है? पैंतालीस, हासिल लग गई चार, पंद्रह दूना तीस और चार चौंतीस। यही क्या होगा? हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यदि हम विकल्प की बात करें तो हमारा जो दूसरा विकल्प है वही क्या होगा? हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।